Good morning everyone. तो चलिए देखिए, ये सेशन में हम लोग करने वाले हैं रूल नंबर 28, ठीक है। जितने भी लोग बैठे हुए सब बदमाश हैं। ये रूल नंबर क्या है? 28, ठीक है। ये बैच एट एम बैच में वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, तो सारे लोग बैठे हुए हैं और ये मुझे बहुत हंसाते हैं। तो देखिए समझिए, ये रूल नंबर क्या है? 28। और रूल नंबर 28 में हम लोग पढ़ने वाले हैं reciprocal pronoun. क्या पढ़ने वाले हैं? Reciprocal pronoun. Reciprocal pronoun क्या है समझिए। देखिए, reciprocal pronoun का मतलब होता है अगर कोई दो पर्सन या दो से ज्यादा पर्सन को परस्पर रिलेशन दर्शाना होता है या पजेशन दर्शाना होता है तो इसके लिए यूज होता है reciprocal pronoun. जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, each other, one another, each others और वन अनदर्स, यही reciprocal pronoun है। अब reciprocal pronoun का प्रयोग क्यों होता है, ध्यान से सुनिए। जैसे हम दो सेंटेंस बोलेंगे, Ram loved Sita, Sita loved Ram, ठीक है, या विराट लव्ड सिराज और सिराज लव्ड विराट। अगर इसको हम एक सेंटेंस में लिखना चाहेंगे तो कैसे लिखेंगे? Virat and Siraj loved Virat and Siraj, तो ये गलत हो जाएगा ना, नाउन का रिपीटिशन हो जाएगा और किसी भी सेंटेंस में नाउन का रिपीटिशन नहीं होता है। तो इसे बचने के लिए हम लोग को बोलना पड़ेगा Virat and Siraj loved each other. तो ईच अदर किसके बदले में आया? विराट और सिराज के बदले में, उनके स्थान पर आया, और उसके स्थान पर आया तो क्या है? Pronoun है, और परस्पर रिलेशन दर्शाया तो reciprocal pronoun है, तो इसी को reciprocal pronoun बोलते हैं। तो जब दो के बीच में, जब दो के बीच में मेरे भाई, जब दो के बीच में रेसिप्रोकल रिलेशन दर्शाना होता है तो ईच अदर आता है। और जब दो से ज्यादा के बीच में, ध्यान दीजिएगा, जब दो से ज्यादा के बीच में देखोगे ई ग्रेटर देन है, बोले तो संख्या दो से ज्यादा, दो से ज्यादा के बीच में रेसिप्रोकल रिलेशन दर्शाना होगा तो क्या आएगा? वन अनदर आएगा। जैसे जैसे सुनिए, हम बोलेंगे Ram, Ram loved Sita, Sita loved Ram, Ram loved Lakshman, Lakshman loved Ram, ठीक है। और बोल सकते हैं Lakshman loved Sita, Sita loved Lakshman. अगर इस तीन सेंटेंस को हम एक सेंटेंस में बोलना चाहेंगे तो ऐसे बोलना होगा, Ram comma Lakshman and Sita loved Ram comma Lakshman and Sita. तो इसमें ब्लंडर क्या हुआ कि छोटी से सेंटेंस में आप नाउन का रिपीटिशन कर दिए, ये आपको रिपीटिशन नहीं करना था। तो इसे बचने के लिए reciprocal pronoun का यूज करेंगे, जहां पे परस्पर एक दूसरे को पसंद या प्यार करते हैं। तो Ram comma Lakshman and Sita loved each other की वन अनदर, वन अनदर, क्योंकि दो से ज्यादा पर्सन रहेगा तो वन अनदर और दो रहेगा तो ईच अदर। ये समझ में आया कि नहीं? ठीक है, इसका मतलब ही होता है एक दूसरे को और इसका मतलब भी होता है एक दूसरे को। आगे देखिएगा, यहाँ पे ईच अदर में क्या लगा है मेरे भाई? एपोस्ट्रोफी एस।
और वन अनदर में भी लगाए हैं एपोस्ट्रोफी एस। बहुत आसान है, मैं इजी कर दे रहा हूं। ये रेसिप्रोकल रिलेशन दर्शाता है, रिलेशन बोले तो संबंध, जबकि ये पजेशन दर्शाता है, पजेशन बोले तो का के की, क्या होता है? का के की। तो ध्यान दीजिएगा, दो दो पर्सन या दो सॉरी दो पर्सन या वस्तु अपने अपने कार्य से एक दूसरे को प्रभावित करे तो ईच अदर का यूज करेंगे। लेकिन हो सकता है कि दो पर्सन अपने अपने कार्यों से एक दूसरे को प्रभावित ना करके एक दूसरे के अधिकार में पड़ने वाले, अधिकार क्षेत्र में पड़ने वाले व्यक्ति या वस्तु को प्रभावित करे, तो फिर वहां पे हम लोग को यूज करना पड़ेगा ईच अदर्स और फिर क्या, वन अनदर्स। जैसे राम जो है राम जो है मोहन के परिवार को हेल्प करते हैं और मोहन जो है राम के परिवार को हेल्प करते हैं। एक दूसरे को हेल्प नहीं करते, बल्कि राम के परिवार और मोहन के परिवार एक दूसरे के पोजीशन में आने वाले पर्सन या वस्तु को हेल्प कर रहे हैं। तो मैं क्या बोल रहा हूं अलग अलग सेंटेंस में, Ram helps Mohan's family, Mohan helps Ram's family. इसको एक सेंटेंस में लिखेंगे तो बोलना पड़ेगा Ram and Mohan help each other family की each others family, each others family. तो रेसिप्रोकल पोजीशन के लिए आप एपोस्ट्रोफी एस लगाएंगे और रेसिप्रोकल रिलेशन के लिए आप ईच अदर और वन अनदर लगाएंगे। यहां पे भी सिंपल कॉन्सेप्ट है, दो से ज्यादा के लिए यूज करेंगे ईच अदर्स और दो, ध्यान दीजिएगा, और दो से ज्यादा के लिए यूज करेंगे क्या, वन अनदर्स। मेरे भाई दो से दो के लिए यूज करेंगे ईच अदर्स और दो से ज्यादा के लिए वन अनदर्स। अगर आपको कंफ्यूजन होगा कि सर ईच अदर और ईच अदर्स में हम हमेशा कंफ्यूज करते हैं, तो इस बात को तुम अच्छा से याद रखना मेरे भाई। देखो ईच अदर्स और वन अनदर्स का प्रयोग हम लोग तभी करते हैं जब इसके बाद नाउन आता है। क्या आता है? नाउन। तो जब नाउन आ जाए तो नाउन के बाद आता है एडजेक्टिव, और वास्तव में ईच अदर्स जो है और वन अनदर्स जो है इसको बोलते हैं हम लोग पजेसिव एडजेक्टिव। क्या बोलते हैं? पजेसिव एडजेक्टिव। और जो हमारा ध्यान दीजिएगा ईच अदर और वन अनदर्स है, इसको बोल सकते हो तुम पजेसिव Pronoun. क्या बोल सकते हो? पजेसिव Pronoun. ये नाउन के साथ नहीं आएगा बल्कि नाउन को रिप्लेस करेगा, जबकि ईच अदर्स और वन अनदर्स क्या आएगा? नाउन के साथ आएगा। Just like my possessive adjective है तो my car होगा, लेकिन माइन पजेसिव Pronoun है तो this car is mine होगा। तो ये नाउन के साथ होगा और ये बिना नाउन का होगा। एक दूसरे को अफेक्ट करेगा तो ईच अदर, और एक दूसरे के का के की को अफेक्ट करेगा तो ईच अदर्स। यही आपका reciprocal pronoun है। आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा। किसी भी competitive exam के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पांच छह क्वेश्चन कर लेते हैं, क्लियर हो जाएगा। देखो।
राम एंड श्याम, बताइएगा कितने बच्चे हैं? दो। Ram and Shyam always help, जब दो है तो वर्ब प्लुरल लगा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। एक दूसरे को सहायता करते हैं, हेल्प करते हैं, दो के लिए, तो Pronoun का जगह है ना, नाउन के बदले में आ रहा है, तो वन अनदर की ईच अदर, यहां पे यूज किया जाएगा क्या मेरे भाई? ईच अदर, ठीक है। आगे देखो, Ram Shyam and Mohan help, बताइएगा कितने हो गए? तीन, एक दो और एक क्या है? तीन। जब तीन हो गए तो ईच अदर की वन अनदर, यहां पे यूज किया जाएगा वन अनदर। बहुत आसान है, यहाँ पे भी राम श्याम एक दूसरे की सहायता करते हैं और यहाँ पे राम श्याम मोहन तीनों एक दूसरे का सहायता करता है, तो वन अनदर। अब सुनिए, नाम का ही मेंशन रहेगा, कोई जरूरी नहीं है। कोई ऐसे एडजेक्टिव हो जाए जो दो को बताता है, कुछ ऐसे एडजेक्टिव आ जाए जो दो से ज्यादा को बताता है, तो वहां पे भी आपको करना होगा। आप जानते हैं मेरे भाई कि बोथ का मतलब कितना होता है? दो। यहाँ पे कितनी लड़कियां हैं? दो। ये दोनों लड़कियां हमेशा एक दूसरे की सहायता करती हैं, हेल्प करती हैं, तो दो के लिए वन अनदर की ईच अदर, यहाँ पे भी हम लोग को करना होगा ईच अदर। आगे देखो, यहाँ पे ऑल है, ऑल का प्रयोग दो से ज्यादा के लिए होता है। कितना के लिए? दो से ज्यादा के लिए। याद रखना, बोथ आता है दो के लिए और ऑल आता है दो से ज्यादा के लिए। तो all the members started shouting at each other, कह रहा है कि जितने भी मेंबर्स थे काउंसिल में, सभा में, कमिटी में, वो सब एक दूसरे पर चिल्लाना स्टार्ट कर दिए। शाउट के साथ एट लगता है, लाफ के साथ एट लगता है, स्माइल के साथ भी एट लगता है, है कि नहीं? तो यहाँ पे बताओगे ईच अदर होगा कि वन अनदर? यहाँ पे भी वन अनदर होगा, थोड़ा सा देख लेना, मैं पूरा कंप्लीट स्पेलिंग नहीं लिखा हूं। यहाँ पे है दीज टू गर्ल्स, ठीक है, these two girls always help each other family. मुझे बताओ छोटू की फैमिली क्या है? नाउन है, और नाउन के पहले एडजेक्टिव आएगा ना, नाउन के पहले क्या आएगा? एडजेक्टिव आएगा। तो जब नाउन के पहले एडजेक्टिव आएगा तो एडजेक्टिव बताओ ईच अदर है कि ईच अदर्स? यहां पे लगाना पड़ेगा अपोस्ट्रोफी एस। यहाँ पे दो लड़कियां एक दूसरे की सहायता नहीं करती है, बल्कि एक दूसरे के फैमिली को सहायता करती हैं, तो एक दूसरे के काके की को सहायता करेगी, तो ईच अदर में क्या लगेगा? Apostrophe S. नाउन आ गया है तो एडजेक्टिव होगा, पजेसिव एडजेक्टिव में लगेगा अपोस्ट्रोफी एस। यहाँ पे all the persons caught each other's hand, कह रहा है कि दो से ज्यादा, ये तो दो से ज्यादा के लिए होता है ना, कह रहा है कि जितने भी पर्सन्स थे एक दूसरे को पकड़े कि एक दूसरे के हाथ के पकड़े, एक दूसरे के हाथों को पकड़े, तो बताइएगा यहाँ पे हैंड्स भी जो है ना नाउन है। मैं सिंपल सिंपल एग्जांपल लिया हूं ताकि आपका समझ में इजीली आ जाए, नहीं तो एग्जाम का भी मैं क्वेश्चन ले सकता हूं। और जब मैं 30 रूल पढ़ा दूंगा, 30 रूल्स पढ़ा दूंगा, तो मैं प्रयास करूंगा कि सारे रूल से एग्जाम का ढेर सारे क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करवा दूं एक सेशन में बीच में, फिर उसके बाद हम आगे आपका कंटिन्यू करेंगे रूल नंबर 32।
यहाँ पे सारे पर्सन एक दूसरे के हाथ को पकड़े और नाउन के पहले यूज होता है पजेसिव एडजेक्टिव। ठीक है कि ये पजेसिव एडजेक्टिव है, लेकिन दो के लिए ईच अदर्स होगा कि वन अनदर्स, तो यहाँ पे हम लोगों को करना होगा वन अनदर्स। ठीक है ना, आपने एपोस्ट्रोफी एस वाला यूज करा, लेकिन आपको यूज करना था वन अनदर्स, तो इसमें लगाना था आपको क्या, एपोस्ट्रोफी एस। ठीक है, तो ये आज का सेशन था, आप स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा ताकि लिखने में आसानी होगा, या फिर अपने मोबाइल में रख लेना, बार बार इसको देखना, रिवाइज हो जाएगा, याद हो जाएगा। तो ये था आपका रूल नंबर 28। आई होप कि आपको कम्प्लीटली समझ में आया होगा, नहीं आया है तो वीडियो को फिर से देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में रूल नंबर 29 में। तब तक बाय, टेक केयर, जय हिंद।